ठीक है, तो एवरेज इसको बोलते हैं कि एक ऐसा नंबर है जो कि हर किसी के पास होगा, ठीक है, हर किसी के पास होगा। तो एवरेज का जो फार्मूला है वो ये है कि एवरेज इज इक्वल टू या mean is equal to sum of the observations. या ऑब्जर्वेशंस क्या हैं, जो उनकी इनकम होगी, जो उनकी सैलरी होगी, उनका हम सम करेंगे। ठीक है, पांच बंदे थे, पांचों पांचों की जो सैलरी थी उनको हम सम करेंगे। देन अपॉन जो है ना, अपॉन, ये अपॉन लिखा हुआ है, देन नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस, कितने एम्प्लॉय हैं, पांच हैं, छः हैं, जितने हैं हम उनसे डिवाइड कर देंगे। ठीक है, तो एवरेज एक सिंपल है, आपको इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, समझ जाएंगे। बाकी एवरेज अगर आपको डीपली अंडरस्टैंड करना है, उसकी इंटरप्रिटेशन निकालनी है, तो वो आप पढ़ेंगे स्टैट्स में। ठीक है, स्टैट्स में, जो कि स्टैट्स एक मैथ्स का पोर्शन है जो कि आप इंटरमीडिएट के हवाले से नहीं पढ़ेंगे, अगर आप यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वहाँ पढ़ सकते हैं। ठीक है, अच्छा, नीचे पॉइंट नंबर सेकंड लिखी हुई है, ये हमने पहले डिस्कशन की हुई है। ठीक है, पहले डिस्कशन की हुई है। यहाँ बता रहा है एक मैन है, तो वहाँ हमने शायद कार व्हीकल उसके बारे में पढ़ा था। जब फिर आते हैं कि कॉम्बाइंड एवरेज किसको बोलते हैं। ठीक है, if X and Y is the average of objects M and N respectively, then the combined average। देखो, अगर मैं बात करूं कंपनी ए है, ठीक है, कंपनी ए है, देन कंपनी बी है, ठीक है, तो इसका एवरेज इसका एवरेज अलग अलग होगा। ठीक है, देन बोला इस दोनों का एवरेज जो है ना, दोनों का एवरेज वो क्या होगा, तो हम क्या करेंगे, पहले इसका जो इसका एवरेज और जो नंबर्स मिले हुए हैं हम उनको क्या करेंगे, सम में तब्दील करेंगे, सम में तब्दील करेंगे। ठीक है, सम में कैसे, जैसे कि देखो x क्या है, एवरेज है इस m का। ठीक है, बोला है कि सम, मैं समेशन इस्तेमाल कर रहा हूँ, sum of m objects upon m, ठीक है, अपॉन m, जो कि बनता है कितना, उसका एवरेज बनता है x। तो मुझे अगर सम फाइंड करना है, sum of m is equal to m x, m x, तो इसका जो एवरेज बनेगा फर्स्ट का वो बनेगा एम एक्स, देन दूसरे का जाहिर बात है N X, sorry N Y, ठीक है, एन वाई। फिर वो बोला है कि जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो कितने हैं, वो बोला है पहले एम थे फिर एन थे, पहले एम थे फिर एन थे, जो कि बाद में कितने बनेंगे, एम प्लस एन, उनका एडिशन करेंगे। ठीक है, उनका एडिशन करेंगे।
तो ये था उनका कंबाइंड एवरेज। अगर नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आगे कुछ क्वेश्चन होंगे वो करेंगे, उसमें क्लियरिफिकेशन हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद पॉइंट नंबर सेकंड ये बोला है जब बढ़ जाएंगे कंबाइंड एवरेज बढ़ जाएंगे, वो पहले थे एम एन नंबर्स थे, उसके बाद M N P, then Q, then R, जो भी आगे अल्फ़ाबेट आते जाते हैंगे, जितने आप जो है ना आगे बढ़ाते जाएंगे तो उसी तरह इसको लिखना है आपको, ठीक है। ये थोड़ी अंडरस्टैंडिंग थी आपने बना ली, इसके क्वेश्चन आएंगे वो करेंगे, आसानी से हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है आपकी? अच्छा, इतनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है। अच्छा, इसके क्वेश्चन कुछ करेंगे तो अंडरस्टैंडिंग थो-, थोड़ी हो जाएगी, ठीक है। अब बात आती है मीडियान की, ठीक है। देखो मीन, मीडियान, मोड, ये जब आप स्टैट्स में पढ़ेंगे तो उसको बोलते हैं सेंट्रल ऑफ टेंडेंसी, ठीक है, सेंट्रल ऑफ टेंडेंसी। तो इनका देखो एक रिलेशन होता है, इनका एक रिलेशन होता है। रिलेशन क्या है? तो ये एक सेट का होता है, ठीक है। मैं सेट जैसे कि बना रहा हूँ one three one two three four five, ठीक है। मैंने एक सेट बनाया है जो कि है वन से लेकर फाइव तक, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि इसका एवरेज निकालें तो क्या करेंगे, इसको सम करें आप, सम कितना आएगा फिफ्टीन। Then बोल रहा है कि इसको आप क्या करें, एवरेज में सम ऑफ the observations जो कि कितनी है fifteen, then number of observation is five, <coughs> तो एवरेज will be three, ठीक है, एवरेज will be three. वो बोला है कि हर नंबर के, हर नंबर जो है थ्री के क्या है, थ्री के करीब है, ठीक है, थ्री के करीब है। अच्छा, ये तो निकला एवरेज। अब बात करते हैं मीडियान की, ठीक है। देखो मीडियान उसके टर्मिनोलॉजी से पता चल रहा है कि मीडियान क्या है, मिड की बात कर रहा है, मिडिल वैल्यू की बात कर रहा है, ठीक है। Median is directly related to the middle value of the set या शॉर्ट लिस्ट। अच्छा, एक इसमें बात जो है ना आपको दिमाग में रखनी है कि आपका जो डाटा सेट है, ये जो डाटा जो सेट पड़ा है, ये आपका या तो असेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए या डिसेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए। ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में होना चाहिए। असेंडिंग का मतलब क्या, जो ये लिखा हुआ है, छोटे से शुरू होना, असेंडिंग। ठीक है, डिसेंडिंग जो बड़े से स्टार्ट हो, जैसे कि मैं five four three two one की बात कर रहा हूँ। ठीक है, तो इसमें असेंडिंग अगर कंफ्यूज हो रहे हैं तो मैं आपको ट्रिक अभी तो मुझे याद नहीं है, उसके बाद में मैं आपको ट्रिक बता दूंगा। ठीक है, तो फिर आपको पहले पहले ये आपको पहले डेटा सेट मिला हुआ हो, उसको देखें असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में है या नहीं है, फिर उसका एवरेज, then उसका मीडियन। तो मीडियन क्या है उसकी, मिडिल वैल्यू। ठीक है, तो देखो मिडिल वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको दो चीज़ें आनी चाहिए। ठीक है, मिडिल वैल्यू कैसे आप फाइंड करेंगे? ठीक है, एक तो आप जब n की वैल्यू क्या हो, ऑड हो। देखें n क्या है, यहाँ एलिमेंट्स हैं, कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो n की वैल्यू क्या है, फाइव है यहाँ, जो कि क्या है, ऑड है। अगर ऑड है तो आप क्या करेंगे, n plus one upon two करेंगे। N क्या है, five, five plus one is one upon sorry five plus one upon two which is six upon two is three, is three. अब ये बोला है कि जो थर्ड पोजीशन पे है, ठीक है, थर्ड पोजीशन पे जो नंबर है वो आपका क्या है, मीडियन है। क्या है, मीडियन। ठीक है, एक पोजीशन, दूसरी, थर्ड। ठीक है, कि थर्ड पोजीशन पे पड़ा है ये क्या है, मीडियन है। ठीक है, क्या है, मीडियन। अच्छा, फिर हम ये तो एक था ऑड का सेट था, डाटा सेट। ठीक है, फिर हम उठाते हैं one two three four five six. अब ये बोला है कि n क्या है, इवन नंबर्स है। ठीक है, n क्या है, सिक्स। तो इसको हम कैसे टैकल करेंगे, देखो इसको टैकल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये एक तो n अपान टू, दूसरा n plus two upon two. ठीक है, अगर ये आप करेंगे तो आपको मिलेगा six upon two which is three, which is three.
अगर ये करेंगे तो मिलेगा आपको eight upon two which is four. देखो इधर आप कंफ्यूज ना होएं कि अगर मैं थ्री को उठा रहा हूँ तो थ्री, अगर मैं फोर को उठा रहा हूँ कि फोर, ये फोर पोजीशन है, फोर पोजीशन है। अगर मैं ये डेटा सेट, इस डेटा सेट को मैं निगलेक्ट कर देता हूँ, दूसरा डेटा सेट मैं उठाता हूँ, ठीक है, वो है sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one और ट्वेंटी टू। अच्छा ये सात हो गई, कोई बात नहीं इसको। अच्छा अब पूरे छः हैं। अगर इनका मैं निकालूंगा, अगर इनका निकालूंगा n is equal to six है तो मीडियन एक बनेगा आ, जो कि बनेगा थ्री, दूसरा बनेगा फोर। अब बोला है कि n जो है थ्री पोजीशन पे है वो इसका क्या है, मीडियन है एटीन। देन बोला है n जो है फोर है तो फोर्थ पोजीशन पे क्या है नाइनटीन। तो नाइनटीन और एटीन क्या है इसके मीडियन है। देखो जब ऑड की बात आएगी तो उसका मीडियन एक होगा, जब इवन की बात आएगी उसका मीडियन दो होंगे। तो मीडियन क्या है, एक बीच वाली वैल्यू है, ठीक है, बीच वाली वैल्यू है जो कि एक हो सकती है, दो हो सकती है। अच्छा ये अंडरस्टैंडिंग हो गई। अच्छा आप बात कर रहे हैं तरतीब की बात कर रहे हैं, ठीक है, ऑर्डर होनी चाहिए, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा गाइस थोड़ा वेट करें, मैं कॉल पे बात कर लूँ। हेलो, हाँ, हेलो
हेलो।
हेलो
हेलो।
हेलो,
हेलो।
खैर लगो पे, तू सुना,
खैर खैर तू थोड़ा
खैर लगो पे। अलाए वो तो सच्चा लड़की हुआ है ना,
क्या बेटा?
सच्चा लड़की हुआ तू उस गाला लाऊं ना, क्लास ला मैं क्लास ले ला बस।
हाँ ठीक है।
अच्छा, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग। और अच्छा, ये समझ में आ गया टॉपिक आपको। अच्छा, हम चलते हैं आगे। अच्छा, एवरेज मीडियन समझ में आ गया। अब तीसरे की बात है कि मोड किसको बोलते हैं। अच्छा, ये जो फार्मूले मैंने लिखे हुए हैं ये पढ़े हैं, मैं शीट आपको भेज दूंगा, ठीक है। अगर आप अभी देखो, एक बात नोट करें कि जब मैं लेक्चर देता हूँ तब आप लिखने के लिए थोड़ा उसको अवॉइड करें, ठीक है। लेक्चर आपको बाद में मिल जाता है, अगर आप रियली आप लिखना चाहते हैं तो लिखें, मैं इससे एतराज़ नहीं करूँगा, क्योंकि एक अंडरस्टैंडिंग तब बनती है, ठीक है, जब आप उसको अच्छे तरीके से अटेंशन देते हैं, ठीक है। तो ये आपको फार्मूले मिल जाएंगे। अच्छा, इसमें n plus one upon two, n upon two. अच्छा, ये जो फार्मूला लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है n upon two plus one है, ठीक है। इसको आप ऐसे लिखें या ऐसे लिखें। फिर जो whole n plus two whole upon whole जो है ना अपॉन टू, जो कि अगर आप इसको मज़ीद सॉल्व करेंगे वो यही बनेगा, तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो एन क्या है या नंबर ऑफ the observations है। तो फिर बात आती है मोड की। मोड क्या चीज़ है? मोड एक आप एक सेट हम लेते हैं, जैसे कि one then one two three then three then three four. अब वो बात करता है कि मोड किसको कहते हैं। मोड उसको कहते हैं जो रिपीटेड हो, ठीक है, most repeated, most repeated number, जो कि कौन है, थ्री है, बस मोड का इतना ही है, ठीक है। तो तीन कॉन्सेप्ट थे, हमने समझ लिए। आते हैं हम क्वेश्चन पे। अच्छा, क्वेश्चन नंबर वन को देखते हैं। If the average of A comma A comma A comma A then 36 and 44 is 20, what is the value of A? ठीक है, अगर हम बात करें, अगर ये जो A पढ़े हैं, फोर ए पढ़े हैं, थर्टी सिक्स पढ़ा है, फोर्टी फोर पढ़ा है, अगर हम इसका सम करें, ठीक है, हमने सम किया इनका, फिर अपॉन में लिख दिया, नंबर कितनी है, नंबर छः है, उनका एवरेज कितना बनता है, जो कि बनता है फोर्टी, ठीक है। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से।
अच्छा, ये नीचे जो पड़े हैं ये हैं उनके अर्थमेटिक के हैं, वो हम बाद में देख लेंगे इसको। अच्छा अच्छा, इसका सम करेंगे जो कि बनता है फोर ए, ठीक है। हम पहले सम करेंगे four A then forty four and thirty six which is eighty, ठीक है। इसका हमने सम किया, अपॉन किया सिक्स, सिक्स जो कि क्या है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हैं, सिक्स हैं, ठीक है। उनका एवरेज बनता है ट्वेंटी। अब क्या करें, सिक्स को इधर लेके जाएं आप, मल्टीप्लाई करें, देन आप जो भी, जो भी सब्ट्रैक्शन वगैरह वो करें, क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। वन ट्वेंटी फोर्टी, अच्छा इसका ए की वैल्यू है टेन, ए की वैल्यू क्या है टेन। अच्छा समझ में आ गया ये। अच्छा हम चलते हैं दूसरे नंबर क्वेश्चन पे। If the average of twenty, thirty, forty, fifty minus x, then ten plus two x is eighty seven. वही बात हो गई कि आप इसी तरह जो हमने क्वेश्चन नंबर वन किया इसी तरह आप ऐड करते जाएं, देन उस वो हो जाएगा, ठीक है। Question number third, given the list of numbers one six three nine sixteen eleven जो भी हैं, what is the median. पहले ये डेटा सेट मिला हुआ है, पहले आप इस डेटा सेट को देखना है, पढ़ना है, पढ़ लिया, फिर आप क्या करना है, ऑर्डर में लिखना है, असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। या तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखें। अगर आपने डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया है या असेंडिंग में जैसे भी लिखा है, ठीक है। पहले इसके दूसरी बात के चेक करना है कि इसके ऑब्जर्वेशन कितने हैं, ठीक है। तो फोर देन फोर एट, ठीक है, इसके हैं ट्वेल्व, कितने हैं ट्वेल्व। तो इसके क्या बनेंगे, जो मीडियन है वो दो बनेंगे, ठीक है, मीडियन दो बनेंगे। अच्छा इसके ऑब्जर्वेशन ट्वेल्व हैं यहाँ। अच्छा let me calculate, अच्छा जी, ट्वेल्व हैं, तो इसको सॉल्व करने के लिए थर्टीन है। अच्छा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हाँ थर्टीन है। तो thirteen plus one which is fourteen, fourteen upon two which is seven. तो आपको देखना है कि सेवन नंबर सेवेंथ पोजीशन पे जो होगा, सेवेंथ पोजीशन पे वो वो जो है आपका मीडियन होगा। तो इसमें छोटी रकम कौन सी है, वन है, ठीक है। देन आता है टू है, पहले ये वन देन टू, ठीक है, देन आता है थ्री, ठीक है, थ्री के बाद में क्या आता है, फोर आता है, फोर है नहीं, देन फाइव, फाइव के बाद में सिक्स, ठीक है, सिक्स के बाद में सेवन, सेवन के बाद में एट आता है जो कि ये पड़ा है, उसके बाद में नाइन, ठीक है। तो हमारा, अच्छा हम ज़्यादा हमने काउंट कर लिए, तो हमारा जो पॉइंट बनेगा वो बनेगा एट, ठीक है। मीडियन क्या बनेगा, एट। तो जो सेवेंथ पोजीशन पे है वो नंबर कौन सा है, एट है, ठीक है। क्या है, eight. Option number B, option number B is correct. तो समझ में आ गया ये। अच्छा, find the mode of the following group numbers. अच्छा, ये क्वेश्चन नंबर फोर तो ऐसे इजी है। The average of two numbers is x y. If the first number is y, what is the other number? देखो, अगर इन दोनों का एवरेज, देखो एक नंबर y है दूसरा x है, हम उठा लेते हैं, ठीक है। देन उनका एवरेज बनता है एक्स वाई, ठीक है। तो पहले x plus y upon two जो कि बनता है एक्स वाई, एक्स वाई। अब वो बोला है कि एक तो y नंबर है, दूसरा क्या होगा, ठीक है। तो दूसरा क्या होगा, x plus y is equal to two x, इसको हमने टू एक्स वाई सॉल्व किया हमने। अच्छा कॉपी कर लें, वहाँ कर लेते हैं, ठीक है। हमने दो नंबर लिए हैं, एक x plus y upon two जो कि बनता है एक्स वाई बनता है।
अच्छा, अब वो बोला है कि एक नंबर एक्स, एक्स है, वाई है, ठीक है, x plus y is equal to two x Y. अब वो बोला है कि एक नंबर वाई है तो दूसरा क्या होगा, जाहिर बात है एक नंबर वाई है तो हम आ, आ, दोनों से सब्ट्रैक्ट करेंगे, इस साइड भी सब्ट्रैक्ट करेंगे, देन बनेगा two x y minus y. तो ये वाई वाई कैंसिल, तो x is equal to two x y minus y, ठीक है, तो option number A is correct. अच्छा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स पे आते हैं। Mary purchases three pounds of mixed nuts. पहले समझ लेते हैं, उसके बाद उसको कॉपी पेस्ट करके वहाँ कर लेंगे, ठीक है। Mary purchases three pounds of mixed nuts at eighty nine percent, ठीक है। Jane purchases six pounds of peanuts at forty nine cents, अच्छा सेंट्स हैं, परसेंट नहीं है, ठीक है, per pound. What is the average round off price in cents per pound of the mixture both. देखो ये वो कंबाइंड, कंबाइंड एवरेज का आ गया। पहले आप क्या करें, ये जो थ्री इंटू एटी नाइन करें, then two into forty nine, forty nine करें, ठीक है। जब इनका आपको सम मिलेगा three into eighty nine and two into forty nine, इनको सम करके अपान में आप क्या करें, थ्री और टू का सम करके डिवाइड करें, ठीक है, आपको जो राउंड ऑफ प्राइस है उसको ही मिल जाएगी, ठीक है। जो, जो राउंड ऑफ थ्री और टू का जो एडिशन बनेगा, सम बनेगा, थ्री और टू का सम क्या होगा, फाइव होगा, ठीक है, उससे आपको डिवाइड करना है, ठीक है। अच्छा, ये क्वेश्चन हो जाएगा, करवाऊं? अच्छा, अच्छा, मैरी ने जो पहले जो थ्री पाउंड्स लिए हैं वो है three eighty nine percent cent पे लिए हैं, ठीक है। तो थ्री इंटू एटी नाइन, ठीक है, तो then two pound of peanuts which is at forty nine percent, forty nine percent which is ninety eight, then ये जो ऊपर वाला है two hundred sixty seven I hope, हाँ। देन इसको आपको ऐड करना है seven eight fifteen, then sixteen, then twelve, ठीक है, देन ट्वेल्व, सॉरी सॉरी, हाँ थ्री पॉइंट सिक्स फाइव। पॉइंट तो वैसे हम नहीं ले सकते क्योंकि ये सेंट्स में है, ठीक है। पॉइंट अगर अगर आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी तो सेंट्स में आप, अगर आपने ऐसा लिखा होगा eight point eight nine then point four nine, ठीक है, सेंट परसेंट, सेंट जो होता है वो पॉइंट्स में होता है। अगर ऐसे लिखेंगे तो हम पॉइंट्स देंगे, वरना ऐसे नहीं लिखते तो हम पॉइंट नहीं देंगे, ठीक है। जो कि हमारा सम बना है वो है थ्री सिक्सटी फाइव, देन हम डिवाइड करेंगे फाइव से, जो कि बनेगा सेवन थ्री, जो कि ऑप्शन नंबर डी। अंडरस्टैंडिंग हुई? फाइव कहाँ से आया? फाइव थ्री और टू को ऐड किया हमने, ठीक है। नंबर ऑफ पाउंड्स जो है, नंबर ऑफ पाउंड्स हमने ऐड किया है। अच्छा, अंडरस्टैंडिंग हो गई। Question number seven, thirty students had an average of X, twenty student had an average of eighty. अच्छा, ये सेम है, सिक्स नंबर सेम ही है, ठीक है, तो इसको आप खुद ही टैकल करना, ठीक है। Question number eight, average of five numbers is six, average of six numbers is five, ठीक है। What is the average of eleven numbers? देखो पहले फाइव नंबर्स थे, ठीक है, देन सिक्स नंबर्स थे, देन फाइव और सिक्स का सम क्या बनता है? इलेवन। तो ये यही पूछ रहा है कि उसका जो हमने सेवन और सिक्स की तरह है ये पूछ रहा है, तो इसको सेवन और सिक्स की तरह ही करना है, ठीक है। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। देखो इजी क्वेश्चन पढ़े हैं, आप ऐसा ना सोचेगा कि सर नहीं कर रहे तो हम भी नहीं करेंगे, क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे हमारी क्लास में फिफ्टीन मिनट्स हैं, तो काइंडली फिफ्टीन मिनट्स तक जो है ना अटेंशन थोड़ा दें, हम इसको स्पीड देते हैं थोड़ी। Question number nine, the average weight of five men is ten, that of the first three is nine pounds. L B S का मतलब है पाउंड्स है, ठीक है, पाउंड्स का एक यूनिट है। Find the average weight of others.
ठीक है, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं। अच्छा, इसे करने के लिए पहले हमें समझना, समझना पड़ेगा। ठीक है, the average weight of five mens, ठीक है, sum of five mens upon five is equal to ten, ठीक है, is equal to ten. Then sum of the five numbers is equal to fifty, कितना है फिफ्टी। अब बोला है कि that of first three, तो जो पहले तीन बंदे हैं मैन हैं, उनका एवरेज क्या है नाइन है। ठीक है, क्या उनका एवरेज क्या है नाइन है। ठीक है, अब बोला है कि सम ऑफ थ्री, ठीक है, upon three is equal to nine, जो कि बनता है sum of the three is twenty seven, twenty seven. अब वो लास्ट में क्या बोलता है, find the average of average weight of others, जो बाकी दो बचे हैं उनका एवरेज क्या होगा। तो जी ये जो पांच का सम पड़ा है, हम तीन का, ठीक है, तीन का क्या करेंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो कि बनेगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री बचेगा। ठीक है, ट्वेंटी थ्री बचेगा। अब ये ट्वेंटी थ्री सम है किसका, जो दो बचे हुए हैं। ठीक है, दो मैन are remained. अगर दो का सम मिला हुआ है कितना है, दो का सम कितना हुआ है, ट्वेंटी थ्री है, तो twenty three sum upon number of observations two which is eleven point five, option number B. अच्छा, अंडरस्टैंडिंग हुई? पहले हमने पांच बंदों का एवरेज दिया हुआ है, सम निकाला, उसके बाद तीन बंदों का एवरेज मिला हुआ है, उसका सम निकाला, उसका सब्ट्रैक्ट किया, then जो एवरेज सम मिला है दो मेंस का, उनके साथ हमने उसका एवरेज निकाला। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग हुई? अच्छा जी सुरक्षा, आप क्या बोल रही थी, कौन सा वाला क्वेश्चन रिपीट करूं? अच्छा, दो कहाँ से आया? ठीक है, पांच बंदे थे, तीनों का एवरेज ये मिला हुआ है। ठीक है, तो बाकी बचे कितने, पांच में से दो बचे, तो हमने दो से क्या किया, डिवाइड किया। ये मिला हुआ है सम दो लोगों का मिला हुआ है। ठीक है, पहले हमने पांच बंदों का सम निकाला जो कि फिफ्टी निकला, Then तीन बंदों का निकाला जो कि 27 निकला। अब ये जो दो बचा हुआ है, जो 23 बचा हुआ है, ये क्या है, दो लोगों का क्या है, सम है, ठीक है, सम है। उसके बाद हमने 11.5 उसका एवरेज निकाला दोनों का। अच्छा, मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन पहले बोल बोल क्या रहा है कि पहले आपको निकालना है पांच बंदों का सम निकालना है, जो कि हमने 50 निकाला। 50 निकालना, सम तो निकालना आता है ना, जब उसका एवरेज और नंबर ऑफ the observation दिया हो तो आप उसका सम निकाल सकते हैं, ठीक है। Then दिया हुआ है जो वो पांच बंदे हैं उनमें से उन तीन हमने बंदे का तीन बंदों का निकाल लिया है एवरेज जो कि 9 है। Then हमने उन तीन बंदों का एवरेज से सम निकाला जो कि 27 होता है, ठीक है। लास्ट में पूछ रहा है कि find the average of others, other कितने, जो दो बचे हुए हैं, ठीक है, इस पांच में से दो, दो बचे हुए हैं, उनका सम निकाल, उनका एवरेज निकालना है। तो क्या क्या फाइंड करना पड़ेगा, इनमें से उन दो लोगों का सम फाइंड करना पड़ेगा जो कि 23 बनता है, 23 बनता है, ठीक है। अगर हम हमें दो लोगों का सम मिला हुआ है, दो लोगों का सम मिला हुआ है, ठीक है, sum of the two men upon number of the number of two mens, ठीक है, is equal to 11.5। अच्छा, अब अंडरस्टैंडिंग हुई। Question number 10, the average of 62 numbers is 8, the average of 30 numbers is 9, the average of uh, least 31 number is 7, find the 31st number. अच्छा, ये क्वेश्चन भी थोड़ा ट्रिकी है, इसको कॉपी कर लेते हैं। अच्छा, the average of 62 numbers is 8, पहले हम 62 का एवरेज निकाल लेते हैं, ठीक है। 62 का सम 60, सम ऑफ द 62, ठीक है, upon 62 is equal to average, ठीक है। कोई फाइंड करे इसका क्या निकलता है, 16 49, इसका सम ये निकला, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि sum of the 62 numbers is 496। अच्छा, मेरी कैलकुलेशन अगर गलत हो कोई चेक कर सकता है कैलकुलेटर से, ठीक है। अच्छा, उसके बाद the average of 30 numbers is 9। अब वो बोला है जो 30 नंबर हैं वो इसी में से हैं, ठीक है। तो उसके बाद उसका निकाल लेते हैं, sum of the 30 numbers, ठीक है, upon 30 number of observation which is then average 9। अब sum of the numbers 30 numbers is 270, 270। अब इस लास्ट वाले पॉइंट को आपको समझना है, सेकंड लास्ट वाली, ठीक है। The average of last 30, last 30, देखो टोटल 62 नंबर्स हैं, टोटल 62 नंबर्स हैं। पहले 30 का सम दिया हुआ है, पहले 30 का सम दिया हुआ है, ये हमने अभी फाइंड किया, ठीक है। देन अब वो बोला है कि जो लास्ट, अब वो बोला है कि average of last 36, 31 number, ठीक है। फिर 31, एक 30 के बाद 31 आएगा। अब वो बोला है कि 31 जो बचे हुए हैं, 31 जो लास्ट वाले हैं, ठीक है, लास्ट से शुरू कर रहा है, उनका एवरेज वो है 7 है। तो इनका हम सम निकाल लेते हैं पहले। Sum of 31 upon 31 is equal to 7, sum of 31 is equal to 211, sorry 217, 217। देखो हम इसका सम मिला हुआ है, इसका सम मिला हुआ है और इस टोटल का सम मिला हुआ है, तो हम इसका ऐड करके, इन दोनों का ऐड करके इसमें से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, हमें इसकी वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है, इसकी वैल्यू मिल जाएगी। तो 32 का, 31 का ये है, 31 का ये है, 32 का क्या है, 270 है, ठीक है। तो 217 प्लस, ठीक है, अच्छा, यहाँ टच थोड़ा कम नहीं आ, काम नहीं करता, तो 270 और 217 का हम एडिशन करेंगे जो कि बनता है 470 87, ठीक है, 487 जो कि हम इसमें से माइनस करेंगे, ठीक है, 496 अब minus 840 minus 487 which is 9, 9 बचते हैं, ठीक है, ठीक है, बस आंसर आ गया कि हमारा जो 31 नंबर होगा, जो बीच में बीच में 31 नंबर होगा वो क्या होगा, 9 होगा, ऑप्शन नंबर सी। टिपिकल था। अच्छा, समझ में आया किसी को? Question number 11, the average of two grandparents is 67। अच्छा, ये इसी की तरह है, दो ग्रैंड पेरेंट्स का पहले आप सम निकालें, ठीक है, देन बोला है कि two parents is thirty seven thirty five years, ठीक है, उसका एवरेज निकालें, ठीक है, फिर जो ग्रैंड चिल्ड्रेंस हैं, ठीक है, उनका आप एवरेज निकाल, सॉरी सम निकालें, एवरेज दिया हुआ है, सम निकालें, ठीक है, देन जो उन सारों का आपको एडिशन करना है, सार सारों को आप ऐड करना है, देन नंबर ऑफ फैमिलीज कितने हैं, पहले दो ग्रैंड पेरेंट्स थे, फिर दो पेरेंट्स थे, फिर थ्री क्या हैं, चिल ग्रैंड चिल्ड्रेंस हैं, तो कितने हो गए, सेवन हो गए, सेवन। देन इनका जो सम बनेगा वो आपको क्या करना है, सम करके आपको अपान में total number of the total number of the family members, फिर आपका सोल्यूशन निकल आएगा, ठीक है। हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के, ठीक है, ट्वेल्व पे ऑफ थ्री नंबर्स, ठीक है, average is sixty, the first one upon fourth of the sum of others, what is the first number. अच्छा, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। अच्छा, तीन इसमें नंबर हैं, एक एक्स है, दूसरा y, तीसरा z है। अब वो बोला उसका एवरेज क्या है, x plus y plus z upon three is equal to sixty. Then इन लोगों का सम कितना बनेगा, x plus y plus z is equal to one eighty, one eighty, ठीक है। और वो बोला है कि the first is one fourth of the sum of the others. अब वो बोला है कि फर्स्ट है, फर्स्ट कौन सा, हम एक्स उठा लेते हैं, जो कि फर्स्ट है एक्स है, ठीक है, वो कितना है is equal to the first is, अच्छा वो बोला है फर्स्ट, फर्स्ट क्या है, एक्स इज, ठीक है, इज वन अपॉन फोर, ठीक है, one fourth of the sum of the others. Others कौन से हैं, वाई और जेड। तो वाई और जेड का हम क्या करेंगे, एडिशन, ठीक है। What is the first number, ठीक है, फर्स्ट की वैल्यू क्या है, अच्छा तो हमें इसमें से x फाइंड करना है, x फाइंड करना है। अगर हम इसमें ये जो इक्वेशन हमारी ये पड़ी है ये, ठीक है, ये इक्वेशन पड़ी है, इसमें से हम y और z का वैल्यू निकालें, जो कि four x is equal to y plus z. Y और z की वैल्यू मिल गई, कितनी है, फोर एक्स है। इसमें आप पुट करेंगे, x दिया हुआ है, y और z की वैल्यू फोर एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू वन एटी, ठीक है, और five x is equal to one eighty, then x is equal to one eighty upon five which is thirty six, thirty six. Option number C is correct. तो समझ में आया?